बात करेंगे भाई IEX की, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज की। इसके भाई रिजल्ट आने वाले हैं 24 तारीख को, तो क्या-क्या बात होगी। पहले तो बात ये होगी क्या भाई इसमें एक अपॉर्चुनिटी आ रखी है पहला, दूसरा अपॉर्चुनिटी आ रखी है तो कहाँ किस प्राइस के आसपास अपॉर्चुनिटी को हम ग्रैब कर सकते हैं, दूसरा। तीसरा रिजल्ट अच्छे आए तब क्या करेंगे, चौथा रिजल्ट अगर ख़राब आए तब हम क्या करेंगे। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करूँगा मैं। और इससे पहले चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मेरा Telegram channel free of cost है, यहाँ पर जाइए और एक बार चेकआउट करिए, काफ़ी सारी आपको एजुकेशनल वीडियो मिलेंगे, काफ़ी सारी एजुकेशनल पोस्ट मिलेंगी। और वहाँ पे जाइए, एक बार ऊपर नीचे स्क्रॉल करके देखिए, आपको अच्छा लगे तो आप ज्वाइन करिए, वहाँ पे बने रह सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, क्विट कर सकते हैं वहाँ से। तो ये हो गया। इसके अलावा I am not a SEBI registered advisor, जो भी मेरी वीडियो आती हैं वो सभी एजुकेशनल पर्पज़ के लिए आती हैं। अब अपने टॉपिक्स पर चलते हैं, जो है IEX। IEX क्या काम करता है, तो IEX क्या काम करता है, पावर एक्सचेंज है और 98% के आसपास मार्केट शेयर है इनके पास, तो एक तरीके से मोनोपोली मान सकते हो इनकी। और आ, जैसे भाई स्टॉक मार्केट में शेयर ट्रेड करते हैं, ऐसे भाई जो एनर्जी है, इलेक्ट्रिसिटी है और गैस वगैरह है, उसको ट्रेड करते हैं किस पर, IEX पे। तो एनर्जी एक्सचेंज है और यही है। बाकी अब क्या ही बताना, इतना बहुत है आप लोगों के लिए। क्या करता है, अभी रिसेंटली इसमें ये खबर आई थी, IEX ने जो इनकी सब्साइडरी है IGX, जहाँ पे गैस का क्या कहते हैं ट्रेड होता है, ठीक है, उसमें से अपनी 4.93 हिस्सेदारी थी वो इंडियन ऑयल को बेच दी थी, ठीक है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन IOC, ठीक है, उसको बेच दी। चलो जो भी है, जो खबर थी मैंने बता दी, ठीक है। अगर बात करोगे प्रमोटर होल्डिंग की तो म्यूचुअल फंड के पास देख सकते हो 12.36 है, FII के पास 31% के आसपास है और बढ़िया होल्डिंग है, कोई दिक्कत नहीं है। आप देख सकते हो FII 31% के आसपास होल्डिंग लिए बैठे हैं, तो भाई कुछ ना कुछ तो उन्हें पता ही होगा, इसलिए इतनी होल्डिंग लिए बैठे हैं। और आ, एक चीज़ बताऊं, इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड बढ़ती जा रही तो उसका भाई जो ट्रेड है वो भी बढ़ता जाएगा और इस वजह से मुझे लगता है आने वाले टाइम में भी अच्छा कर सकता है। और कोई इम्पैक्ट तो इस पर पड़ता नहीं है इलेक्ट्रिसिटी ट्रेडिंग में, भाई क्या ही इम्पैक्ट पड़ेगा कोरोना का, मुझे तो नहीं लगता ज़्यादा कोई इम्पैक्ट पड़ेगा। पिछली बार क्वार्टर के रिजल्ट अच्छे आए थे, देखोगे नेट सेल्स भी बढ़ी थी और नेट प्रॉफिट भी बढ़े थे क्यू वन क्यू। और अगर बाई ऑन बाई देखोगे तो बाई ऑन बाई भी काफ़ी बढ़िया रिजल्ट थे और प्रॉफिट भी काफ़ी बढ़िया बढ़े। तो और मुझे लगता है ऐसा, देखो मुझे लगता है, अब होने को कुछ भी हो सकता है कि रिजल्ट इस बार भी अच्छे आएंगे IEX के, ठीक है। चलो ये तो मुझे लगता है, ठीक है। बात कर लेते हैं चार्ट पर, उससे पहले रिटर्न देख लेते हैं। रिटर्न देखोगे तो काफ़ी बढ़िया है, एक साल में 217%, दो साल में 313, चार साल में 372, तो रिटर्न में कोई दिक्कत नहीं दिखती मुझे। चलो अब चार्ट पे बात कर लेते हैं। इसमें बोनस आया था अभी थोड़े दिनों पहले की बात है, ठीक है, दो शेयर बोनस वाले मिले थे। और अगेन मैं बोनस के टाइम में मैंने कहा था मैं नहीं जा रहा, उसके बाद बोनस जैसे ही आया उसके बाद ये रॉकेट हो गया और ये गया था 290 से ऊपर निकल गया था।
तब कई सारे चैनल पे जो हमारे चैनल पर <laughs> सब्सक्राइबर हैं उनने ही पूछा था कि क्या सर यहाँ पे कहीं ख़रीद लें। मैंने उस समय भी कहा था मैं नहीं जा रहा भाई, मैं मोमेंटम चेस नहीं करता, अपॉर्चुनिटी मिस हो जाए तो हो जाए, मुझे कोई मतलब नहीं रहता। मैं इसमें क्या कहीं मैं अपॉर्चुनिटी मिस कर चुका हूँ तो मुझे ऐसा फोमो रहता ही नहीं। अब इतने दिन हो गए हैं तो एक्सपीरियंस के साथ साथ आपको फिर चीज़ें समझ में आ जाती हैं। और अगेन फिर उसके बाद फिर गिरावट हुई, काफ़ी भारी गिरावट हुई थी। फिर हमारे बाइंग रेंज के आसपास आया था जहाँ पे हमने डिस्कस किया था 240 250 की रेंज में। तो यहाँ पर एक बार बाइंग की अपॉर्चुनिटी आई थी, हमने किया भी था, बताया भी था, मैंने वीडियो भी डाली थी। उसके बाद अगेन अभी दोबारा फिर यहाँ पर 270 तक गया था, दोबारा फिर बाइंग अपॉर्चुनिटी आ रही है 250 के नीचे। मैं आपको बता रखा है एक वैल्यू बाइंग मुझे पिक दिखती है 250 के नीचे। तो 240 से 250 के बीच में जहाँ पे आपको अच्छा लगता है वहाँ पर अपना जीटीटी या लिमिट ऑर्डर डाल सकते हैं अगर आपको एक अपॉर्चुनिटी ग्रैब करनी है। क्योंकि ज़्यादातर मैंने देखा है जैसे रिजल्ट जिस दिन आता है, हिंदुस्तान यूनिलीवर आपने देखा होगा, रिजल्ट जिस दिन आए थे उसी दिन गिरावट हुई थी, फिर रिजल्ट अच्छे आ गए थे और उसके अगले दिन भाग गया। तो मुझे ऐसा लगता है कि रिजल्ट वाले दिन हो सकता है इसमें भी गिरावट आए 24 तारीख वाले दिन, और उस दिन हो सकता है मौका एक बने, इसमें एक अपॉर्चुनिटी बने, और अगर उस दिन रिजल्ट अच्छे आ जाएंगे तो हो सकता है अगले दिन फिर तेज़ी आ जाए। ये तो देखो मेरा व्यू है जब जब रिजल्ट अच्छे आते हैं। अगर by chance by chance by chance भाई रिजल्ट अच्छे नहीं आए, ठीक है, तब मैं क्या करूँगा। सबसे पहले तो देखो मैं घबराता नहीं हूँ, ठीक है। मुझे सबसे पहले तो मैंने ये पता कर लिया भाई IEX मुझे काफ़ी बढ़िया स्टॉक दिखता है, मोनोपोली है इनके अपने बिजनेस में, मुझे इसे ख़रीदना है अच्छे प्राइस के आसपास पे। अब रिजल्ट अच्छे आए या ख़राब आए इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये तो मैंने थ्योरी बाद में बताई है, मुझे कोई फ़र्क ना, मुझे अच्छी अच्छा अच्छा अपॉर्चुनिटी चाहिए, अच्छा लेवल चाहिए, जहाँ पर मुझे ऐसा दिख रहा हो कि भाई काफ़ी बढ़िया वैल्यू दिख रही, डिस्काउंटेड वैल्यू दिख रही, तो वो मुझे दिख रही दो सौ चालीस रुपये के आसपास में, ठीक है। ये हो गई बात। अब रिजल्ट अगर ख़राब आए, ख़राब आए तो मैं बिल्कुल प्रिपेयर बैठा हूँ, मैं यहाँ पर कोई पूरा पैसा थोड़ा लगाने जा रहा हूँ, यहाँ पर एक डिप लगाऊंगा, ठीक है, एक डिप लगा दी, नीचे जाएगा दो सौ रुपये के लेवल के आसपास, मैं दूसरी डिप के लिए बिल्कुल इंतज़ार करूँगा, ठीक है। अगर दो सौ रुपये के आसपास जाता है, रिजल्ट ख़राब आए और मान लो गिर गया, कोई बात नहीं, मैं कोई घबरा नहीं रहा हूँ। मान लो मैंने, मुझे टोटल शेयर इसके ख़रीदने थे, एक हज़ार शेयर ख़रीदने थे, ठीक है, IEX के। मैं किस तरीके से ख़रीदारी करूँगा, दो सौ चालीस के आसपास ख़रीदूँगा तीन सौ शेयर, ठीक है, ख़रीद लिए तीन सौ शेयर। अगर बाई चांस नीचे गया दो सौ रुपये के आसपास, तीन सौ और ख़रीदूँगा, ठीक है। अगर उससे भी नीचे मैं गया, मान लो एक सौ सत्तर या साठ चला गया, कोई बर्थ सिनेरियो आ गया, मतलब भी कोई आ, मतलब कुछ भी हो सकता है भाई, कल को मैंने थोड़ा देखा थोड़ी ना है, कल को कोई हो गया कुछ भी ऐसा, कोई पूरा मार्केट ही हिल गया, धड़ाम हो गया, कोविड जैसे ही कोई सिचुएशन आ गई, मैं तो उस उसके लिए भी प्रिपेयर रहता हूँ पहले से ही। और एक सौ पचास के आसपास चला गया, ठीक है, वहाँ पर मैं चार सौ और ख़रीदूँगा। हाँ, हमारे टोटल एक हज़ार शेयर हो गए और एवरेजिंग प्राइस ऐसे ही आएगा, एक सौ सत्तर या अस्सी के आसपास आएगा।
और जब भी वहाँ से भागेगा तब प्रॉफिट बुक कर लूँगा। वैसे तो ये ऐसा होगा नहीं, सोच के मैं ज़रूर रखता हूँ, मुझे तो लगता है कि यहाँ से ही ऊपर चला जाएगा, लेकिन अगर बस सिनेरियो भी होता है तो उसके लिए भी मैं पहले से प्रिपेयर होता हूँ। और गिरता है तो ऐसा नहीं घबरा रहा हूँ फिर यार अब क्या होगा, ऐसा यार क्या हो गया, अब क्या करूँगा। तो ये देखो मैंने अपने वो बता दिए हैं क्या मैं कर रहा हूँ, जो मैं खुद करता हूँ वही आप लोगों को बताता हूँ, कोई इसमें ऐसे कुछ नया तो बता नहीं रहा हूँ मैं, जो, जो मेरे रूल्स हैं, जो मेरे, जो मेरी स्ट्रेटजी है वो मैं आपको बताता रहता हूँ। तो ये मैंने स्ट्रेटजी बता दी। इन the again अगर ऊपर कहीं प्राइसेस पे खरीद रखा है आपने, मोमेंटम चेस करते हो, जैसे भाई कई लोग टारगेट वारगेट देते हैं टीवी चैनल में, यूट्यूब चैनल में भी टारगेट वाले मिल जाएंगे, ये ले लो करोड़पति बना देगा या जो भी है व्हाटएवर, मुझे नहीं पता करोड़पति <laughs> बनाएगा नहीं बनाएगा, अच्छे प्राइस के आसपास अच्छे स्टॉक को एक्युमुलेट कर सकते हैं। बाद में आपकी मर्जी है, चाहे शॉर्ट टर्म करो तो शॉर्ट टर्म में जहाँ पे भी प्रॉफिट अच्छा लगे दस परसेंट प्रॉफिट हो जाए शॉर्ट टर्म में, अगर चार पाँच दिन में तो क्या है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। शॉर्ट टर्म के लिए लिया तो प्रॉफिट बुक कर लो, लॉन्ग टर्म के लिए लिया तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड रखो। फिर तो आपको सब साइकिल देखनी पड़ेगी, ऊपर की साइकिल भी देखनी पड़ेगी, नीचे की भी देखनी पड़ेगी। लॉन्ग टर्म में स्टॉक ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा, ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा, फिर नीचे जाएगा फिर ऊपर आएगा, तो इस तरीके से चलेगा। लॉन्ग टर्म में ऐसा नहीं होगा कि आ, मतलब ऐसे सीधे सीधे चलता चला रहा है टी टी एम की तरह, तो ऐसा नहीं होगा। और अगर दोनों चीज़ें करनी है तो भाई पार्सली प्रॉफिट बुक कर लिया, मान सौ शेयर है आपके पास, पचास पे प्रॉफिट बुक कर लिया, पचास पे राइड कर रहे हैं लॉन्ग टर्म के लिए, तो इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो यही है मेरे view I X in the end आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, financial advisor पूछ सकते हो, अपना व्यू बना सकते हो। सुननी सबकी करनी अपनी है। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दोस्तों शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।